अस्सलाम वालेकुम। फिफ्थ सेमेस्टर, ये कुछ रिएक्शंस हैं जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें जो क्वेश्चन है वो ये है कि identify the starting material that undergo single step only. यानी कंडीशन उसने ये लगाई है कि प्रोडक्ट दिया हुआ है और आपने ऐसा रिएक्टेंट बताना है स्टार्टिंग मटेरियल जो सिंगल स्टेप में प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, तो ये प्रोडक्ट जो है वो दिए हुए हैं, जिसमें ये जो पहला जो आपका प्रोडक्ट है उसने दिया हुआ है पैराब्रोमो बेंजोइक एसिड। तो हमने इसका स्टार्टिंग मटेरियल बताना है कि जिससे ये डायरेक्ट जो है वो इसमें कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, अगर हम बेंजीन से शुरू करें, उसमें हम पहले ब्रोमिनेशन करेंगे, फिर अल्काइलेशन करेंगे, फिर हम ऑक्सीडेशन करेंगे, तो तीन स्टेप में होके ये रिएक्शन आएगा। लेकिन उसने कंडीशन ये लगाई है, आपने ऐसा रिएक्टेंट बताना है कि सिंगल स्टेप में ये प्रोडक्ट जो है वो बन जाए। तो इसके लिए जो है ये देखिए हमारे पास ये जो है, अगर हम ये रिएक्टेंट लेते हैं ब्रोमो और यहाँ पे मिथाइल ग्रुप लगा हो, तो यहाँ पर हम इसकी ऑक्सीडेशन करें, तो जिसके लिए आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो chromium oxide, sulphuric acid, potassium dichromate, sulphuric acid, potassium permanganate, sulphuric acid डालते हैं। तो ये जो साइड चेन होती है ये आपकी ऑक्सीडाइज हो जाती है। तो यहाँ पर ये C H three that will be oxidize into C O O H, तो ये आपका रिएक्टेंट जो है वो प्रोडक्ट में सिंगल स्टेप में जो है ये कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद जो है वो दूसरा हमारे पास जो है वो प्रोडक्ट उन्होंने दिया हुआ है, ये एनिलीन जो है। अब एनिलीन जो है वो हम कहाँ से कैसे बना सकते हैं, तो पहले हम जो है वो बेंजीन से लें, फिर हम उसके ऊपर नाइट्रोजन लगाएं, तो वो ज़्यादा स्टेप में है, हमें सिंगल स्टेप का रिएक्टेंट चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, नाइट्रो बेंजीन ले लेते हैं। तो नाइट्रो बेंजीन जो है उसकी जब हम रिडक्शन करते हैं S N H C L डाल के, जो कि रिड्यूसिंग एजेंट है, तो नाइट्रो ग्रुप जो है वो रिड्यूस हो जाता है इनटू एन एच टू ग्रुप। ठीक है, तो सिंगल स्टेप में ये आपका नाइट्रो बेंजीन जो है वो एनिलीन में रिड्यूस हो जाता है। इसके बाद जो है वो अगला जो प्रोडक्ट दिया हुआ है वो ये हमारे पास है कि बेंजीन रिंग में दो ग्रुप लगे हुए हैं, एक एन एच टू और एक इथाइल ग्रुप लगा हुआ है, ये इथाइल ग्रुप है। तो अब इसके लिए हमें स्टार्टिंग मटेरियल देखना है जो सिंगल स्टेप में इसमें कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, तो हमें जो है वो यहाँ पर हम बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे ये इथाइल ग्रुप लगा हुआ है और यहाँ पे हमने ये नाइट्रो ग्रुप ले लिया है और ऊपर वाले रिएक्शन ही की तरह यहाँ पर इसकी हम रिडक्शन कर लेते हैं, तो नाइट्रो ग्रुप जो है ये रिड्यूस हो जाता है एन एच टू ग्रुप में। तो ये हमारे पास डिज़ायर प्रोडक्ट जो है वो बन जाता है।
इसके बाद ये देखिए हमारे पास ये एक प्रोडक्ट उन्होंने दिया हुआ है जिसमें ईथर लिंकेज है, ठीक है। इसको देख के आपको पहले समझना पड़ेगा कि ये कौन सा रिएक्शन जो है वो हो सकता है। तो यहाँ पर ये ऑक्सीजन का बीच में लिंक है, ईथर लिंकेज है। तो आप इस तरफ अगर देखें और इधर आप देखें, इधर ये मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है और ये इधर जो है वो प्रोपाइल ग्रुप आपके पास है। तो ये सीधा सीधा समझ में आता है आपके पास ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, जिसमें जो है वो एक तरफ आपके पास अल्काइल हैलाइड है और दूसरी तरफ जो है वो आपके पास न्यूक्लियोफाइल है। तो यहाँ पे ये तीन कार्बन वाला जो है वो आप क्या ले लेते हैं, अल्काइल हैलाइड ले लेते हैं, प्रोपाइल क्लोराइड, और साथ में यहाँ पर आप मेथनॉल ले लें तो मेथनॉल यहाँ से माइनस एच सी एल हो जाएगा और ये मेथोक्साइड जो है वो यहाँ पर अटैच हो जाएगा, ये मेथोक्साइड है, ठीक है। तो ये आपका प्रोडक्ट जो है वो बन जाता है। तो ये आपके पास जो है वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहाँ पर होगा, ठीक है। इसके बाद जो है वो एक और ये आगे हमारे पास प्रोडक्ट है जिसमें दो ग्रुप जो है वो लगे हुए हैं, एक एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, एक सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है। तो एन एच टू ग्रुप जहाँ लगा वो तो बहुत ही आसान है, आपने क्या करना है कि जो स्टार्टिंग है वहाँ पर एन ओ टू ले लेना है और बाकी ये सी एच थ्री यहाँ पर एज सच वैसे ही जैसे कि लगा हुआ है आपके पास। तो आप यहाँ पर इसकी क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे, तो हमारे पास ये एन ओ टू ग्रुप जो है वो रिड्यूस हो जाएगा इनटू एन एच टू। तो ये आपका प्रोडक्ट सिंगल स्टेप में प्रोडक्ट जो है वो बन जाएगा। अच्छा, इसके बाद जो है वो ये एक हमारे पास ये ज़रा इंटरेस्टिंग है, साइक्लिक है ये, इसमें ये ऑक्सीजन है और ये डबल बॉन्ड है इसमें ये। तो अब ये जो है वो किस तरह से जो है वो हमारा प्रोडक्ट बनेगा सिंगल स्टेप में, तो इसके लिए थोड़ा सा आप अपना आपने किया हुआ है ये थोड़ा सा अपने अपने दिमाग को हाज़िर करना है। ये ऑक्सीजन और ये कार्बन जो है अगर आप अपने माइंड में थोड़ी सी इमेजिनेशन करें तो ये अगर यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक हो तो ये खुल के चेन ऐसे इसको खोल दें अपने इमेजिनेशन में, तो ये आपके पास एक दो तीन चार ये कार्बन है, तो इधर इस सिरे पर ऑक्सीजन और उधर जो है वो आपका जो है वो सी एच थ्री ग्रुप जो है वो होगा यहाँ से ब्रेक होके, ठीक है। तो आप इसको सीधा कर दें और बीच में जो है ये डबल बॉन्ड, तो ये देखो मैंने इसको सीधा कर दिया वहाँ से ब्रेक करके, तो ये इधर आ गया आपका ओ और ये इधर सी एच थ्री था तो साथ में लगा दिया सी एल, ठीक है, और ये ओ एच, खाली ओ तो नहीं हो सकता ना यहाँ पे, ना ही खाली सी एच टू हो सकता है यहाँ पे, तो यहाँ पे कोई इसके साथ लिविंग ग्रुप लगा होगा और यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ जो है वो हाइड्रोजन है। और अगर आपको याद हो ये क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड भी है तो ये हमने यहाँ ये डबल बॉन्ड भी यहाँ पे लगा दिया है, तो क्योंकि हमने सिंगल स्टेप में करना है। तो अब आपने nucleophilic internal nucleophilic S N I जो है वो पढ़ा है रिएक्शन, तो ये वहाँ से ये देखें ये इंटरनल न्यूक्लियोफाइल है जो आपका इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन के साथ यहाँ पे बॉन्ड शेयर कर रहा है अपने, और जो है यहाँ से ये आपका लिविंग ग्रुप जो है वो लीव कर रहा है, तो ये आपके पास एक साइक्लिक जो है वो ये स्ट्रक्चर जो है वो बन जाता है, ठीक है।
और इसमें से हाइड्रोजन भी, क्योंकि अगर हाइड्रोजन साथ यहाँ पर रहेगा तो ये देखें ना, ये पहले तो ये एक इंटरमीडिएट से इस तरह बनेगा, तो ये प्लस चार्ज होगा ऑक्सीजन पे, तो ये हाइड्रोजन निकल जाएगा, तो ये आपके पास जो है ये, ये आपके पास आएगा, ठीक है। तो ये आपके पास जो है ये देखें यहाँ से ये, ये आपका रिएक्टेंट होगा और ये एस एन आई रिएक्शन और ये आपका प्रोडक्ट जो है वो बनेगा। इसके बाद जो है वो आपके पास ये एक है, इसमें ये ओ एच है और ये सी एच थ्री लगा हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो है वो ओ एच ले लें और यहाँ पर जो है वो साथ में आप यहाँ पर इसकी एल्काइलेशन कर दें तो ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिक है, तो ये पैरा पोजीशन पर आपका आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है वो आपके पास ये एक जो है वो प्रोडक्ट है, इसमें ये देखें ज़रा एक हमारे पास यानी ये इधर से ये एलाइल ग्रुप है हमारे पास और इधर ये हमारे पास बेंजीन है। तो ये दो तरह से मेरे माइंड में है कि आप इसको कर सकते हैं। एक तो आप ये बेंजीन लें और इधर से आप ये आप ये हैलाइड लेंगे, अल्कीनाइल हैलाइड इसको हम कहते हैं, अल्कीनाइल यानी इसमें डबल बॉन्ड होता है, अल्कीनाइल हैलाइड है ये, ठीक है। तो यहाँ से जो है ये आपका इलेक्ट्रोफाइल बनेगा और ये यहाँ पर in the presence of catalyst aluminium chloride, तो आपने ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एक्शन तो पढ़े हुए हैं ना, तो फिर आपका ये बन जाएगा। दूसरा ये है कि आप, आप ये लें जिसमें ये साइड चेन लगी और एक यहाँ पर जो है वो कार्बन नंबर वन पे जो साइड चेन का कार्बन नंबर वन है यहाँ पर जो है वो ब्रोमीन और ये बीटा हाइड्रोजन है, आप इसमें बेस डालें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, तो यहाँ से जो है वो एच बी आर जो है वो यहाँ से एलिमिनेट होगा और ये हाइड्रोजन प्रोटॉन अपने इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ शिफ्ट कर देगा, तो ये डबल बॉन्ड हमारे पास आ जाएगा। तो ये ऐसे भी सिंगल स्टेप में जो है वो हम इसको कर सकते हैं। तो दोनों ये तरीक़ों से ये हो सकता है, ठीक है। तो अगर आपको बच्चे कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर तो आप मुझे बता दें, शेयर कर लें मेरे साथ, डिस्कस कर लें अभी, ठीक है। तो ये जो है वो हम इसको कर लेते हैं। अच्छा, इसके बाद जो है ये आपके पेपर में जो है वो एक क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे ये देखें कि explain which S N I reaction of each pair expected to produce more rapidly. कौन सा जो है वो मोर रैपिडली एस एन वन देगा, यानी ये दो सब दो रिएक्शन है। पहले में ये हमारे पास टर्शरी अल्काइल हैलाइड है और इससे हमारे पास ये हमारा वाटर इसमें न्यूक्लियोफाइल है, ओ एच आ जाएगा, ठीक है, ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। और दूसरा ये एराइल हैलाइड है, वाटर ईयर यहाँ पर ये ओ एच है। तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको लिखवाया था कि vinyl halides and aryl halides जो है वो do not give the nucleophilic substitution reactions या बहुत स्लो, यहाँ पे रिएक्शन लिखा हुआ है तो वेरी स्लो या ना होने के बराबर होता है। और उसकी रीज़न भी आपको बताई थी मैंने कि यहाँ पर जो है वो आपका जो है वो जो रिंग होता है, कार्बन जो होता है वहाँ पर वो स्टेबल ना ही कार्बोकटाइन बनता है और ना ही जो है वो बैकवर्ड आके रिएक्शन हो सकता है न्यूक्लियोफाइल का। तो लिहाजा जो है वो ये एराइल हैलाइड वाला जो है ये तो बहुत ही वेरी वेरी स्लो या ना होने के बराबर रिएक्शन है। तो ये जो टर्शरी अल्काइल हैलाइड जो फर्स्ट वन वन वाला है that will give the faster, ठीक है। आपने बताना है यहाँ पे ये फास्टर होगा और साथ में रीज़न भी बतानी है कि ये रीज़न होगी, ठीक है। दूसरा जो आपका पेयर है वो ये है कि यहाँ पर आपके पास जो है ये मोलर में दिया हुआ है, ये आपके पास टर्शरी अल्काइल हैलाइड है, सेम है दोनों में, मेथॉक्साइड एथॉक्साइड है और ये भी वही है, लेकिन सिर्फ इनकी जो मोलैरिटीज़ है डिफरेंट है। ये पहले में ये सबस्ट्रेट वन मोलर है, न्यूक्लियोफाइल भी वन मोलर है, दूसरे में सबस्ट्रेट पॉइंट फाइव मोलर है, कम कर दिया है, लेकिन न्यूक्लियोफाइल जो है वो आपका टू मोलर कर दिया, बहुत बढ़ा दिया है, डबल कर दिया है। तो दोनों में फास्टर जो है वो प्रोडक्ट तो सेम ही होगा, फास्टर कौन सा होगा रीज़न बतानी है। तो हमें पता है ये एस एन वन उसने पूछा है और ये एस एन वन रिएक्शन दे रहे हैं और एस एन वन जो है वो depend upon the concentration of substrate only, it does not depend upon the concentration of nucleophile, ठीक है। तो लिहाजा यहाँ पर जो है वो न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन जितनी मर्ज़ी बढ़ा दें, इस पर एस एन वन डिपेंड नहीं करता। जहाँ पे सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी वो फास्टर एक्शन होगा। तो यहाँ ऊपर वाले में सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, सो ये जो ऊपर ये जो रिएक्शन है जिसमें वन मोलर है आपका substrate, that will be faster because the S N one depend upon the concentration of the reactant या substrate only and not on the nucleophile.